नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका DAILY NIFTY ANALYSIS पर। मेरा नाम है चिराग और पिछले वीडियो में हमने Nifty के चार्ट में समझा था, यहाँ से जो बाउंस है वहाँ से ये इंपल्स वन टू थ्री फोर और फिफ्थ का प्रोजेक्शन निकाला था, ये thirty eight percent twenty two thousand three ninety, जिसको ये ऑलरेडी ब्रेक कर चुका था। तो हमने क्या किया था कि ये जो बाउंस है जिसको हम वेव फाइव मान रहे हैं उसका रिट्रेसमेंट निकाला था twenty three to thirty eight percent. वहाँ पे थर्टी एट परसेंट को अगर ये ब्रेक करता है नीचे की तरफ तो हम मान लेंगे कि ये फिफ्थ जो है वो पूरा हो चुका है। वहाँ से एक डिक्लाइन आया, लेकिन वहाँ से फिर से एक बाउंस हमें देखने को मिला है। तो ये रिट्रेसमेंट जो हमने पहले निकाले थे वो शिफ्ट हो चुके हैं। अब यहाँ से थर्टी एट परसेंट ये जो है इसके नीचे ट्रेड करता है तो हम मान लेंगे कि ये वेव फाइव जो है वो कंप्लीट हो चुका है, राइट। उससे पहले यहाँ से हमने जो रिट्रेसमेंट निकाला था वहाँ से एग्जैक्टली थर्टी एट परसेंट से ही ये बाउंस हमें देखने को मिला है। ये जो रिट्रेसमेंट है वेव फाइव का हमने पूरा निकाला है, राइट। पहले जो ये हाई जब बना था तब यहाँ से अगर रिट्रेसमेंट निकालते तो ये एग्जैक्टली थर्टी एट परसेंट से ही बाउंस किया है, लेकिन अब ये शिफ्ट होके नए हाई पे आ गया है, राइट। तो जैसे नया हाई बनेगा ये रिट्रेसमेंट भी शिफ्ट होता रहेगा और थर्टी एट परसेंट के नीचे ट्रेड करता है तब हम मानेंगे कि ये वेव फाइव जो है वो पूरा हो चुका है। और उस केस में हम क्या करेंगे, इस पूरे इम्पल्स का रिट्रेसमेंट निकालेंगे twenty three to thirty eight percent और उस रेंज में डिक्लाइन हमें देखने को मिल सकता है। अभी के लिए Nifty में यही है, थर्टी एट परसेंट के ब्रेक होने का हम वेट करेंगे। बैंक Nifty की अगर हम बात करें तो बैंक Nifty में जो है ये हमने वन आवर चार्ट में समझा था, ये डिक्लाइन जो है हमें इम्पल्सिव लग रहा है, ये हो सकता है ए और वन और बी और टू के लिए हमने यहाँ पे वेज लाइन ड्रॉ की थी, हम इसको एक ट्रिपल जिगजैग करेक्शन की तरह देख रहे थे, लेकिन ये जो वेज लाइन है अपर वेज लाइन, ये बैंक Nifty ने ब्रेक कर दी है, राइट। तो जो हम सोच रहे थे कि ये डब्ल्यू एक्स वाई एक्स और जेड हो सकता है वो अब नहीं बन सकता, राइट, क्योंकि ट्रिपल जिगजैग करेक्शन में ये वेज लाइन जो है इसके ऊपर ब्रेक नहीं करता। तो क्या हो सकता है, ये बाउंस जो है वो ए बी सी लग रहा है, तो ये एक ए बी सी डब्ल्यू हो सकता है, फिर ये एक्स और वाई के अंदर ये ए बी और सी, ऐसी पॉसिबिलिटी बन सकती है। अगर ये ए बी और ये सी है तो ये प्रोजेक्शन हमने निकाला है हंड्रेड टू हंड्रेड and twenty three percent, जिसमें ये टॉप है, राइट, ये ए और वन जहाँ से शुरू हुआ है उसका टॉप है। तो इस रेंज में हो सकता है कि एक रेजिस्टेंस लेके हमें एक डिक्लाइन देखने को मिल सकता है। अभी के लिए यहाँ से जो बाउंस है उसका हमने रिट्रेसमेंट निकाला है twenty three to thirty eight percent, ये down side break even point है, इसके नीचे ट्रेड करता है तो हम कंफर्म मान लेंगे कि ये करेक्शन कंप्लीट हो चुका है और बैंक Nifty फिर से इसके नीचे जा सकता है, राइट।
जब तक ये ब्रेक नहीं होता तब तक ऐसा हम नहीं बोल सकते। हालांकि ये बाउंस जो है हमें करेक्टिव टाइप का ही लग रहा है, राइट। जैसा हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था, अगर हम यहाँ से ऐसा मान लें कि एक नया इम्पल्स शुरू हुआ है तो उस केस में काउंटिंग क्या होगा, ये वन हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, राइट। और वेव थ्री के अंदर ये वन, ये टू, फिर ये थ्री जो है वो शार्प एंड स्टीप भी है, राइट। अगर ऐसा है तो जनरली क्या होता है, देखिए ये वन और टू के बाद यहाँ से वेव थ्री शुरू हुआ है तो वेव थ्री के अंदर यहाँ पे रिट्रेसमेंट बहुत आ रहा है। देखिए एक तो यहाँ पे आ गया, फिर यहाँ पे भी ये बहुत बड़ा एक रिट्रेसमेंट हमें देखने को मिला, राइट। तो अगर वाकई में यहाँ से वेव थ्री शुरू हुआ है तो अब ये थर्टी एट परसेंट के नीचे तो आना ही नहीं चाहिए, समझ रहे हैं। अगर ये यहाँ से वेव थ्री है तो ये एक बड़ा रिट्रेसमेंट ऑलरेडी आ चुका है। अब अगर ये थ्री ही है तो अब थर्टी एट परसेंट से ज़्यादा का रिट्रेसमेंट नहीं मिलना चाहिए। अगर आता भी है तो हो सकता है कि यहाँ पे आके फिर से शार्प बाउंस कर दे, लेकिन थर्टी एट परसेंट तक या इसके नीचे अब नहीं आएगा अगर वेव थ्री है तो। इसीलिए हम बोलते हैं कि अब अगर ये थर्टी एट परसेंट को ब्रेक करता है तो ये करेक्टिव पैटर्न ही है और बैंक Nifty इसके नीचे आ सकता है, राइट। तो अब यहाँ पे आपके पास दो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी होनी चाहिए। इस रेंज में आप रिस्क ले सकते हैं शॉर्ट का, या फिर अगर आपको कंफर्मेशन चाहिए तो थर्टी एट परसेंट के टूटने का वेट कीजिए और उसके बाद आप शॉर्ट कर सकते हैं और इसके नीचे का टारगेट आप सेट कर सकते हैं, राइट। अभी हम क्या करते हैं, ये जो बाउंस है जिसको हम वेव सी का बाउंस मान रहे हैं, उसको अगर हम स्मॉलर टाइम फ्रेम में देखें तो ये जो है वेव सी का बाउंस है जिसके अंदर ये वन टू थ्री और फोर के बाद फिफ्थ का प्रोजेक्शन निकाले तो थर्टी एट और सिक्सटी वन परसेंट की रेंज में ऑलरेडी ये बाउंस कर चुका है, राइट। तो मिनिमम प्रोजेक्शन तो अचीव कर चुका है, यहाँ पे वेव सी का हंड्रेड परसेंट अभी तक नहीं आया है, राइट। अब ये जो वेव फाइव शुरू हुआ है उसके अंदर, अंदर अगर हम काउंटिंग देने की कोशिश करें तो हो सकता है ये वन टू थ्री और ये फोर हो, और फिफ्थ का अगर हम प्रोजेक्शन निकाले तो ये थर्टी एट और सिक्सटी वन परसेंट की रेंज निकल के आ रही है। हो सकता है कि इस रेंज में ये वन टू थ्री फोर और फिफ्थ बनाए और उसके बाद ये इम्पल्स सी कंप्लीट करके फिर ये डिक्लाइन करे। अभी ये रिट्रेसमेंट जो है थर्टी एट परसेंट वाला हमने इस हाई से निकाला है। अगर यहाँ से बाउंस करके इस रेंज में आता है तो ये रिट्रेसमेंट हम वहाँ से निकालेंगे। ये एक पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट यहाँ पे और दूसरा पॉइंट जो भी हाई बनेगा वहाँ से ये रिट्रेसमेंट फिर निकालेंगे, राइट। अगर यहाँ से ही रिट्रेसमेंट एक हम निकाले, ये वेव थ्री और इसको फोर कंसिडर कर रहे हैं, तो ये अभी के लिए thirty eight percent down side break even point है। अगर यहीं इसको ही ब्रेक कर देता है तो फिर ऊपर का फिर नहीं सोचेंगे, राइट। इसके नीचे ये नेगेटिव बन जाएगा। लेकिन अगर इसके नीचे नहीं जाता है तो एक वेव फाइव का बाउंस पेंडिंग है और उसके बाद हम डिक्लाइन का प्लान कर सकते हैं, राइट। ओवरऑल जैसा हमने बात की, हम एक डिक्लाइन एक्सपेक्ट कर रहे हैं बैंक Nifty का, जैसा हमने ये ओवरऑल चार्ट देखा है तो ये बाउंस हमें करेक्टिव ही लग रहा है। अगर इम्पल्सिव है तो यहाँ पे हमने सिनारियो समझने की कोशिश की कि अगर ये वेव थ्री है तो फिर उसमें बड़े-बड़े रिट्रेसमेंट फिर नहीं आने चाहिए। अगर आते हैं तो इसका मतलब ये करेक्टिव बाउंस ही है और यहाँ से इसके नीचे बैंक Nifty हमें देखने को मिल सकता है। बहुत ही बड़ा डिक्लाइन यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं अगर ये इसके ऊपर नहीं जाता है तो, राइट। तो वो प्लान हो सके तो हमें मिस नहीं करना चाहिए। यहाँ पे कोई ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी अच्छी मिलती है तो रिस्क रिवॉर्ड को पहले तो ध्यान में रखना, ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा कैपिटल आप इस ट्रेड के लिए गवा दे, तो सोच समझ के ट्रेड करना। जो भी सिनारियो था मैंने यहाँ पे समझाने की कोशिश की है। अगर सेफ करना है तो 38% के ब्रेक करने का वेट कीजिए, अदरवाइज इस रेंज में कहीं पे भी आप शॉर्ट का प्लान कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।